नमस्कार साथियों, मैं अंजनेय शेख तिवारी Raksha Academy की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आज से हम एक नई सीरीज भी लॉन्च कर रहे हैं, वो सीरीज क्या है, हम आपके साथ अपने MPPSC सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी स्पेशल टॉपिक हैं और जिन टॉपिक पे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है उन टॉपिक की चर्चा करेंगे। और यहाँ पर मेरा टॉपिक क्या होगा, मैंने आपको क्या पढ़ाता हूँ, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी। तो सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं, जिन पे आपको समस्याएं हैं, उन सारी समस्याओं का समाधान मैं आपको करूंगा। कब? शाम को डेली छह बजे, मतलब छह बजे मेरी एक स्पेशल क्लास होगी। उस क्लास में हम किस पर चर्चा करेंगे, डेली एक स्पेशल टॉपिक की चर्चा करेंगे। वो टॉपिक आपके MPPSC बेस्ड होगा। अब सवाल आता है कि इस क्लास को हम कहाँ कहाँ देखेंगे, तो ये क्लास आपको दो जगह पर अवेलेबल होंगी। दो जगह कहाँ पर अवेलेबल होंगी, ये अवेलेबल होंगी हमारे Raksha Academy ऐप पर। Raksha Academy ऐप का जो आपका फ्री, फ्री कोर्सेस का एक वो है फोल्डर बना हुआ है, उस फ्री कोर्सेस में मेरे नाम से ये स्पेशल क्लासेस क्लासेस डली होंगी। उसके अलावा सेम क्लासेस आपको कहाँ मिलेंगी, यूट्यूब के हमारे Raksha Academy चैनल पर। अब सवाल ये आता है कि इस क्लासेस को जो हम यूट्यूब के Raksha Academy चैनल पर और एप्लीकेशन पर देखेंगे तो इसका नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा, तो इसका नोटिफिकेशन हमें हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, जो कि क्या है, at the rate Raksha academy पर भी मिलेगा। और हमने अभी अभी, अगर आपको मैं बता दूं तो हमारा काम है आपको बताना, इंफॉर्मेशन देना, सूचना देना कि हमने अभी अपना एक नया बैच लॉन्च किया है MPPSC 2020 के सिलेबस के अकॉर्डिंग, जिसका नाम क्या है, MPPSC टॉप 100 बैच। तो यदि आपने उस बैच को ज्वाइन नहीं किया है तो आप जाकर उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं यदि आप करना चाहते हैं तो। अब सवाल वही है कि ये क्लासेस किस प्रकार से होंगी, फ्री होंगी कि इसका पैसा देना पड़ेगा, मतलब ये पेड होंगी कि फ्री होंगी। तो ये क्लासेस पूरी तरीके से फ्री होंगी और इन क्लासेस में हम 2019 में, 2020 में जो भी सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्लासेस हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे और सीखेंगे। दूसरी बात, आप अगर इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाएंगे तो वहां पर हमें सारी Playlist मिल जाएगी, जहां पर हमने आपके लिए फ्री क्लासेस स्टार्ट कर रखी हैं यूट्यूब पर, और उसी में आपको मेरी प्रीवियस स्पेशल क्लासेस भी मिल जाएंगी। जैसे मैंने भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन के बारे में पढ़ा दिया, मैंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में पढ़ा दिया, मैंने ई गवर्नेंस के बारे में पढ़ा दिया। तो जो मैंने स्पेशल टॉपिक आपके इस नए सिलेबस में जुड़े हैं MPPSC के, उन सभी टॉपिक को मैंने वहां पर कवर कर दिया है। तो उसका जो Playlist है वो आपको हमारे कहाँ मिल जाएगी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और तीसरी बात, सॉरी दूसरी बात दूसरी बात यह है कि इन सभी के नोट्स सिर्फ आपको हमें कहाँ मिलेंगे, इन सभी क्लासेस के फ्री नोट्स आपको raksha Academy के ऐप पे मिलेंगे। और अभी-अभी हमने एक नई सीरीज और लॉन्च की है कि अब हम MPPSC प्री के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व करवाएंगे, जिसमें मेरी क्लास सुबह Monday to Monday to Saturday 9 AM रहती है, जिसमें मैं आपके साथ 20 क्वेश्चंस डील करता हूं। और इन 20 क्वेश्चंस को लगाने के लिए भी आपको मेरा Raksha Academy ऐप ज्वाइन करना पड़ेगा। इसी के साथ हमारी और भी जो फैकल्टी हैं, जैसे बरखा मैम है, प्रतिमा मैम है, ANAND SIR हैं, सौम्य सर हैं, ये भी आपके लिए अलग-अलग टॉपिक के क्या लेकर आएंगे, ऑब्जेक्टिव लेकर आएंगे PRELIMS के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमारी MAINS की क्लासेस चल रही हैं और कई बार हमें शिकायतें मिलती हैं कि आप लोग प्री पर ध्यान नहीं देते, आप ऑब्जेक्टिव पे ध्यान नहीं देते, तो हमने उस पर भी ध्यान देना शुरू कर दिया है कि हम अपने स्पेशल टॉपिक के साथ साथ आपके सिलेबस के सारे ऑब्जेक्टिव भी आपके साथ शेयर करेंगे, उनको सॉल्व कैसे करना, उन्हें सीखना क्या है। और उसके लिए भी हमने एक तरीका ये भी सोचा है कि पहले आप उन ऑब्जेक्टिव को लगाएं, तो उन ऑब्जेक्टिव को लगाने के लिए भी आपको हमारा raksha Academy ऐप ज्वाइन करना पड़ेगा। मैं क्लास को आगे बढ़ाने से पहले इतनी सारी चीजें इसलिए बता रहा हूं, ये हमारा प्रमोशन का मकसद नहीं है, हमारा मकसद ये है कि ये आपको इंफॉर्मेशन मिल जाए। आप कोर्स खरीदिए या ना खरीदिए, आप Raksha Academy ऐप को डाउनलोड करके रखिए और उसमें आप ऑब्जेक्टिव ही लगाते जाइए। और इन स्पेशल क्लासेस जो आपकी दिक्कत वाली क्लासेस है, जिनमें आपको दिक्कतें आती हैं, वो सारे टॉपिक को हम यहाँ पर लेकर आएंगे। अलग-अलग फैकल्टी अपने-अपने फील्ड के स्पेशल टॉपिक लेकर आएंगी और उसके आपको क्वेश्चंस, एमसीक्यू और टॉपिक के बारे में पढ़ाया जाएगा, जिससे कि आप उस टॉपिक को कवर कर सके। और ये सारी क्लासेस बार-बार बोल रहा हूं फ्री हैं दोनों जगह, ऐप पर भी और यूट्यूब पे भी। अब अगर मैं बात करूं तो आज की हमारी क्लास क्या है, तो आज की जो हमारी MPPSC की स्पेशल क्लास है वो क्लास है आपकी किसके लिए, टॉपिक है आपका CYBER SECURITY। अब CYBER SECURITY पहला टॉपिक लेने का मकसद क्या है, तो अगर मैं अभी आपको बताऊं तो अभी मैंने कौन-कौन से स्पेशल टॉपिक पढ़ा दिए हैं तो उसके बारे में भी मैं बता देता हूं। तो अभी तक मैंने स्पेशल टॉपिक में पढ़ा दिया है artificial intelligence, जो आपके प्री के हिसाब से है और इसके लेक्चर्स कहीं नहीं मिलते हैं। यूनिट 9 MPPSC प्री में 9 में जोड़ दिया गया है। और मेंस की क्लास अभी मैंने इसकी नहीं ली है, इसकी जल्द ही मैं मेंस की भी क्लास लूंगा जो कि आपके यूनिट, अ, पेपर थर्ड में जुड़ा हुआ है। उसके अलावा मैंने पढ़ा दिया है complete e governance. E governance के लिए मैंने क्या किया है, 4 लेक्चर्स लिए हैं और इसको मैंने 2000 और 19 और 20 दोनों के हिसाब से प्री और मेंस के अकॉर्डिंग कंप्लीट करा दिया है। 2020 भी 2019 में भी है, तो उसके अकॉर्डिंग भी 4 क्लासेस में। ई गवर्नेंस के अलावा मैंने आपको पढ़ा दिया है राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन, मतलब भारत में जो सुपर कंप्यूटर के क्षेत्र में, इंडिया में जो सुपर कंप्यूटर के क्षेत्र में काम, काम, अ, सॉरी, काम हो रहे हैं, उन सभी काम को के बारे में भी पढ़ा दिया, क्योंकि इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। और आज ही मैंने सुबह सुबह, आज ही मैंने सुबह सुबह नाइन ए एम पर अगर आपने देखा हो तो मैंने अभी आई आई के 20 एमसीक्यू लगवाए हैं और इसके, इसके क्वेश्चन भी आज ऐप पे अपडेट हो जाएंगे आपके लिए लगाने के लिए। और कल भी ये इसी तरीके से मंडे टू फ्राइडे आपका चलेगा। तो मंडे टू फ्राइडे मतलब कि सॉरी मंडे टू सैटरडे मतलब कि आपके ये क्वेश्चन चलेंगे। मतलब हम आपको स्पेशल टॉपिक भी दे रहे हैं जिसमें आपको दिक्कत आती है, जो कहीं नहीं है, किसी भी कोचिंग संस्थान में नहीं पढ़ाए गए हैं, वो भी किस किस में उसका कोई चार्जेस हम आपसे नहीं ले रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट रख रहे हैं। तीसरी बात, हम दूसरा काम क्या कर रहे हैं, हम आपको एमसीक्यू भी दे रहे हैं कि आप उन स्पेशल टॉपिक के एमसीक्यू जो अभी तक बुक में और कहीं अपडेट नहीं हुए हैं तो वो भी आप देखो, सीखो कि कैसे एमसीक्यू बनते हैं। तो सारी चीजें हम आपके PRELIMS के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो आप बस ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये बातें फैलाइए, बताइए कि वहां पर क्लासेस raksha ACADEMY पे चलो, वहां पर सारी क्लासेस हो चुकी हैं। और इसके लिए अब आपको एक, मैं आपके लिए आज से एक अभियान शुरू कर रहा हूं। और आपको एक बात और याद रखनी है, ये अभियान मैं इसलिए शुरू कर रहा हूं, मैं शुरू में आपके द-, कीमती वक्त में से 10 मिनट या 5 मिनट इसलिए ले रहा हूं, 5 से 10 मिनट इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मैं आपको हमारा जो मेन एम है, मेन उद्देश्य है, उन सभी उद्देश्यों के लिए बता सकूं। हमने एक अभियान शुरू किया है तो हम आपसे ये क्लासेस फ्री देंगे, सारी चीजें हम आपको ऑब्जेक्टिव फ्री देंगे। बस हम आपसे सिर्फ एक उम्मीद करेंगे कि आपको एक अभियान चलाना है, हमारे अभियान का हिस्सा बनना है और उस अभियान में आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों को हमारे raksha ACADEMY चैनल से जोड़ना है। मतलब हमारे लिए बस आपको ये काम करना है कि हमारे साथ आपको raksha ACADEMY पे ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस को जोड़ना है, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग इस फ्री क्लासेस का आनंद ले सकें, उन्हें पढ़ सकें और अपना सिलेक्शन ले सकें। तो बस हम आपके लिए जो ये अभियान आज से शुरू कर रहे हैं, मतलब 20 नवंबर 2020 से जो हमारा एक इम्पॉर्टेंट अभियान शुरू हो रहा है, इस इम्पॉर्टेंट अभियान में आपको क्या करना है, आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों को हमारे raksha academy चैनल से जोड़ना है। अब कहाँ-कहाँ उससे जोड़ना है, तो आपके सिर्फ आपके मैं इतना ही मांगूंगा कि आपको जो हम फ्री क्लासेस दे रहे हैं उसके फेवर में आप हमारे लिए कोई पैसा ना दो, कुछ भी मत करो। बस हमारे इस अभियान को, जो हमने एक अभियान शुरू कर रखा है, इस अभियान पे आप हिस्सा हिस्सेदारी लो और इस हिस्सेदारी में आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ो, क्योंकि हमारा मकसद ये है कि हमारे छात्र ही हमारे लिए एक ब्रांड एम्बेसडर की तरह करें और वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को हमसे जोड़ने की कोशिश करें, और जिससे कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपनी रीच बनाकर उनको भी सिलेक्शन पे भागीदारी बने। उनसे हमारा अपना मकसद कुछ भी नहीं है, प्रमोशन, प्रमोशन हम यहाँ पे नहीं कर रहे। अगर हमें प्रमोशन करना होता तो हम इसके लिए एक पेड कोर्स रखते और फिर उस हिसाब चलते। हम आपको फ्री दे रहे हैं और हम सिर्फ अभियान ये चाहते हैं कि अगर आप हमारे raksha academy ऐप से जोड़ो तो इससे उन बच्चों का फायदा हो। उन बच्चों का फायदा ये हो कि जो वो भ्रामक चीजें अलग-अलग जगह पर देखते हैं, अलग-अलग जगह पर वो भ्रामक चीजों से जुड़ते हैं और फिर परेशान होते हैं, सिलेक्शन से पीछे हटते हैं, तो वो उन चीजों को पढ़ें जो हम उन्हें बेहतर कंटेंट उपलब्ध करा रहे हैं, बेहतर ऑब्जेक्टिव उपलब्ध करा रहे हैं। तो आपको इस अभियान से जुड़ना है और इस अभियान में आपको क्या करना है, इस अभियान में आपको तीन जगह बच्चों को मोटिवेट करना है कि वो raksha academy से जुड़े। किसी को फोर्स नहीं करना है, बस आपको क्या करना है, उन्हें मोटिवेशन करना है, मोटिवेट करना है कि वो तीन जगह पर हमसे जुड़ें और हमारी फ्री क्लासेस का मजा लें और पढ़ें और अपना सिलेक्शन लें। और कहाँ कहाँ raksha academy के ऐप पर उनको जोड़ना है, उनको बताना है, टेलीग्राम के चैनल पे उन्हें जोड़ बताना है और यूट्यूब के चैनल पे। तो बस आपसे हम यही एक फेवर चाहते हैं कि आप हमारे इस अभियान पे हिस्सा बने कि raksha academy पे, raksha academy के साथ जुड़ो और अपने सिलेक्शन के लिए निश्चिंत हो जाओ। तो आज से हमारा जो टैगलाइन होगी, जो हमारे इस अभियान की टैगलाइन होगी, ये टैगलाइन है आपकी कि raksha academy के साथ जुड़कर अपने सिलेक्शन पे भागीदारी दीजिए, अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कीजिए। raksha academy के साथ जुड़कर, raksha academy के साथ जुड़कर अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें, सुनिश्चित कीजिए। और इस अभियान को, जो अभियान मैंने आपके लिए स्टार्ट किया है, ये अभियान आज से स्टार्ट होता है 20 नवंबर 2020 से। और इसमें आपको, इस अभियान में बस आपको क्या करना है कि जितनी भी फ्री क्लासेस या कोर्सेस हम आपको अवेलेबल करवा रहे हैं उन सभी क्लासेस के लिए, इसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करना, कोई पेड नहीं देना। इस अभियान में हम सिर्फ आपकी एक समाज सेवा करेंगे। हम वो टॉपिक आपके लिए लेकर आएंगे जो टॉपिक आपको कहीं नहीं पढ़ाया गया और बेहतर तरीके से पढ़ाएंगे, उसके ऑब्जेक्टिव सॉल्व कराएंगे। तो इस अभियान में हम आपको जो क्लासेस दे रहे हैं, बस आपको इतना करना है कि आपको इस अभियान में हमारे साथ जुड़ना है और भागीदार बनना है। तो यही हमारा लक्ष्य है कि आप सिलेक्शन लें। तो आज के क्लास में जो मैंने आपके ये पाँच से दस मिनट लिए हैं, तो इस पाँच से दस मिनट के लिए जरूरी था क्योंकि मुझे आपको बहुत सारी चीजें बतानी थी और अपने अभियान के बारे में भी बताना था। तो अब आपका काम क्या है कि आप हमें कोई पैसा कुछ भी मत दीजिए, बस जो मेहनत हम आपके साथ कर रहे हैं उस मेहनत के लिए हमें हमारे साथ आप एक फेवर कर दीजिए कि आप इस अभियान का हिस्सा बन जाइए और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए अपने सोशल मीडिया पे कि raksha Academy ने जो एक अभियान शुरू किया है कि raksha Academy के साथ जुड़कर अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कीजिए या करें, अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें। इस पे इस अभियान को आप शेयर कीजिए और बताइए। अब हम चलते हैं अपनी क्लास की तरफ कि आज हम इस क्लास में क्या-क्या पढ़ेंगे। बहुत सारी बातें हो गई, दस मिनट हो, दस मिनट से ज्यादा के लगभग लगभग, और जरूरी भी था क्योंकि हम चाहते हैं कि आपको सारी चीजें, सारी इंफॉर्मेशन मिल जाए, तो अब आपको परेशान नहीं होना है और ध्यान देना है। चलिए हम अपने टॉपिक पे चलते हैं और टॉपिक का डिस्कशन करते हैं। टॉपिक पे डिस्कशन जो होगा हमारा वो CYBER SECURITY है। अब जब हम CYBER SECURITY पे जाते हैं तो CYBER SECURITY को हम क्या बोलते हैं? साइबर सुरक्षा। अब ये टॉपिक हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? तो ये टॉपिक हमारे यूनिट 9 2020 के सिलेबस में प्री में यूनिट 9 में रखा गया है। प्लस 2019 और 20 के MPPSC का जो मेंस होने वाला है उसमें ये एक निबंध का भी टॉपिक है। हर गवर्नमेंट जॉब का जो भी डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, निबंधात्मक प्रश्न होते हैं, उसमें CYBER SECURITY एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। तो आपको इस बात को ध्यान में रखना है। तो ये जो टॉपिक है वो आपके लिए महत्वपूर्ण है और मैं आपके साथ छह बजे जब जुड़ूंगा तो मैं इस अभियान में जो हमारी टीम ने, हमारे raksha Academy ने लॉन्च किया है, उस अभियान के तहत हम आपको सारी चीजें बताएंगे, सिखाएंगे। बस आप उस अभियान में लोगों को जोड़ना शुरू कर दीजिए आज से।
और हम उनसे कोई कॉस्ट नहीं लेंगे। वो हमारे साथ ऐप में आकर अगर हमारा कोर्स अपनी मर्जी से खरीदना चाहते हैं तो वो खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उन्हें कंटेंट अच्छा लगता है वो पढ़ सकते हैं। लेकिन हम अगर वो हमसे कोर्स नहीं खरीदते हैं तब भी हम उन्हें वो कोर्सेज, जो चीजें हमारे पास ये क्लासेस स्पेशल क्लासेस हैं, स्पेशल ऑब्जेक्टिव हैं, ये सब हम फ्री ऑफ कॉस्ट उनको उपलब्ध करवाएंगे और उन्हें देंगे। तो यही चीज हमारा था। तो आपको क्या करना है, इस अभियान में हिस्सेदारी बनानी है और इस हिस्सेदारी में आपको उन बच्चों को उन इस अभियान में यहाँ पर तीन जगह जोड़ना है। और अभियान क्या है, बार बार बता रहा हूँ, raksha Academy के साथ जुड़कर अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें। ये हमारा एक अभियान आज से शुरू हो रहा है और इस पर आपको ध्यान देना है। चलिए अब आ जाते हैं टॉपिक पे। तो हम इस टॉपिक में क्या-क्या पढ़ेंगे, ये टॉपिक कहाँ-कहाँ जरूरी है। ये टॉपिक आपका दो जगह जरूरी है, यूनिट 9 में भी और MPPSC के एसे में भी। अब हम इसमें बात क्या करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर CYBER SECURITY क्या होता है। जो हमारा रोड मैप है, जैसे मैं आपको जब भी कोई टॉपिक पढ़ाता हूं तो सबसे पहले आपके साथ एक रोड मैप शेयर करता हूं कि मैं इस टॉपिक को किस तरीके से आगे लेकर जाऊंगा और आपको क्या-क्या चीजें मैं इस टॉपिक में दूंगा जिससे आपके मन में ये रहे कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो आप पहले से भी पढ़कर बैठो और नहीं पढ़ के बैठते हो तो आपके दिमाग में एक कॉन्सेप्ट बना हो, एक आउटलाइन बनी हो कि आपको पढ़ना क्या-क्या है। तो इसी के साथ अगर मैं बात करूं तो साइबर सुरक्षा क्या है, तो साइबर सुरक्षा के बारे में पढ़ेंगे। तो जब सुरक्षा की बात आती है तो सबसे पहले आता है कि आखिर हमें जरूरत क्या पड़ी सुरक्षा की। तो हमें पता होना चाहिए कि अगर हम सुरक्षा की बात करें तो कुछ ना कुछ ऐसा काम तो हुआ होगा जिसकी जरूरत, जिसके कारण हमने साइबर सुरक्षा की बात की। तो फिर हमारे लिए आ जाता है कि आखिर साइबर अपराध क्या है, क्योंकि जब कोई अपराध होगा, कोई ऐसी चीज गलत चीज होगी तभी तो हम उससे सुरक्षा लेंगे। तो गलत चीज से सुरक्षा लेने के लिए ही हमने एक टॉपिक बनाया, वो क्या है, साइबर अपराध। फिर साइबर अपराध के बाद हमने आगे क्या किया कि हम साइबर अपराध के विभिन्न स्वरूप की बात करेंगे कि आखिर साइबर अपराध कितने तरीके से होता है। फिर साइबर अपराध के जो विभिन्न स्वरूप हैं उसके बाद हम आगे चलेंगे और कंप्यूटर के वायरस की बात करेंगे। और एक बात याद रखना कि ये क्वेश्चन, ये जो टॉपिक है बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा अति वाला महत्वपूर्ण है कंप्यूटर वायरस, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा ऑब्जेक्टिव बनते हैं हर पेपर में, चाहे वो MPPSC हो, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंकिंग हो, किसी भी पेपर में आप चले जाओ, इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो इस टॉपिक को तो आप एकदम ऐसे करके रखना कि इससे कोई भी क्वेश्चन बने तो वो गलत ना हो। और अगला, अगली बात करें तो फिर बचाव के तरीके। जब हमने ये पढ़ लिया कि अपराध क्या होता है, कंप्यूटर वायरस क्या होता है, अपराध के, साइबर अपराध के विभिन्न स्वरूप क्या-क्या होते हैं, तो फिर अगली बात आ जाती है कि हमें उसका बचाव क्या कैसे करना है। तो बचाव का तरीका हो गया। फिर बचाव के तरीके के बाद कोई भी साइबर अपराध, कोई भी अपराध होता है, किसी भी प्रकार का अपराध हो, वो किसी व्यक्ति विशेष द्वारा ही किया जाता है। तो व्यक्ति विशेष द्वारा किए गए अपराध को किस नाम से, जो साइबर अपराध है उसको, उस व्यक्ति को किस नाम से पुकारा जाता है, वो व्यक्ति तो हैकर हो गए, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे कि आखिर हैकर क्या होते हैं। फिर सबसे महत्वपूर्ण, इतना भाग तो आपके MPPSC निबंधात्मक में तो कम पूछा जा सकता है, लेकिन आपसे उसमें ज्यादा पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव में। लेकिन यहां से ये जो सेवन नंबर पे जो ये तीन, तीन टॉपिक आपके हैं, ये आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि इसमें करंट अफेयर भी इंक्लूड है। CYBER SECURITY एक्ट जो आया था वो 2013 में बनाया गया था, लेकिन भारत ने फिर से साइबर, राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति को रिफॉर्म किया है। तो अब हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट अपने निबंधात्मक प्रश्नों की, जो कि क्या है, साइबर सुरक्षा भारत के कदम। तो साइबर सुरक्षा में भारत के कौन-कौन से महत्वपूर्ण कदम उठाने वाला है, उस महत्वपूर्ण कदम पर हम चर्चा करेंगे। तो इसमें हो गया राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति, राष्ट्रीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र और एप्लीकेशन बैन भारत में सुरक्षा के मुद्दे। तो ये जो तीन टॉपिक हैं ये आपके निबंधात्मक भी हो सकते हैं। जैसा कि पिछली क्लास में, मतलब कल की यूट्यूब की क्लास में जब मैम बरखा मैम आपकी एफएलटी का पेपर सेकंड की 2019 के लिए एफएलटी का डिस्क्रिप्शन दे रही थी, स्ट्रेटेजी बता रही थी शाम को 7 बजे वाली क्लास में यूट्यूब के, तो उसमें उन्होंने एक बात बताई थी कि आपको ये, ये क्वेश्चन भी बताया था कि ये आ सकता है। उसके अलावा भी उन्होंने ये बताया था कि राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा क्या होता है, तो इसके बारे में उन्होंने कहा था कि इससे निबंधात्मक आ सकते हैं। तो उन्हीं के, उन्हीं का जो एक सोच थी, उसी सोच को हम एक टीम की तरह लेकर आगे चलते हुए मैंने इस टॉपिक पर एक रिसर्च की और ये टॉपिक आपके लिए आज लेकर आया हूं। कल उन्होंने बोला, आज मैं ये टॉपिक लेकर आपके सामने खड़ा हूं, क्योंकि हमारा मकसद आपका सिलेक्शन कराना है और उस सिलेक्शन में भागीदार बनना है। तो आपको ये सारी चीजें याद रखनी है, समझना है, सीखना है, जानना है। तो ये तो था हमारा रोड मैप। तो अगर आपने इस रोड मैप का स्क्रीनशॉट नहीं खींचा है तो अब खींच लीजिए, क्योंकि अब इसी रोड मैप के आधार पर हम अपने लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे।
और इसी लेक्चर पे हम बात करेंगे। तो अब हम इस पर चर्चा करते हैं, इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, फिर हम चलते हैं आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि अभी तक हमने बहुत सारी चीजों की बात कर ली, एक अभियान की भी बात कर ली जो हम अभियान आपके साथ आज से शुरुआत कर रहे हैं 20 नवंबर से, और इस अभियान का उद्देश्य आपको जोड़ना है हमारे एकेडमी से। तो ये जो अभियान है, एक बार और बता देता हूं, एक बार और आप ध्यान में रख लो, क्योंकि भूलना मत। हम आपको जो सारी फ्री क्लासेस दे रहे हैं उस क्लासेस में हम सिर्फ आपसे एक फेवर चाहते हैं कि आप हमारे अभी आप हमारे इस अभियान में हिस्सा लें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को raksha Academy ऐप और raksha Academy ऐप से, raksha Academy के चैनल से, raksha Academy के टेलीग्राम चैनल से सबसे जोड़ने का काम करें, जिससे वो बच्चे भी फ्री ऑफ कॉस्ट इन सारे स्पेशल टॉपिक एमसीक्यू पर ध्यान दे सकें, पढ़ सकें और अपना सिलेक्शन। तो अभियान क्या था एक बार फिर बता देता हूं, क्योंकि इस चीज को आपको याद रखना है। क्या था अभियान हमारा जो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं, raksha Academy के साथ जुड़कर अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें। और ये अभियान हमारे साथ साथ, हमारी टीम के साथ साथ आपका भी एक महत्वपूर्ण अभियान है, और इस अभियान में आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये अभियान के बारे में बताना है और raksha Academy के चैनल से जोड़ना है, जहां पर हम आपके साथ फ्री कोर्सेस में बात करेंगे और सारे स्पेशल टॉपिक, क्योंकि आप नॉर्मल टॉपिक जो ट्रेडिशनल है वो तो सब जगह पढ़ने को मिल जाते हैं, आप पढ़ के तैयार कर सकते हो। जो स्पेशल टॉपिक और स्पेशल एमसीक्यू हैं वो कहीं नहीं मिलते, और उन्हीं के लिए हमारी टीम मेहनत करेगी अब इस अभियान के तहत। तो अब हम आगे चलते हैं और शुरुआत करते हैं किसकी, साइबर, SYBER SECURITY की, कि SYBER SECURITY क्या होती है। तो SYBER SECURITY में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हमारे लिए जानना जरूरी है कि साइबर क्या होता है। तो देखो, साइबर का मतलब होता है, साइबर एक प्रकार का वेव होता है। वेव मतलब मकड़ जाल। नॉर्मल लैंग्वेज में कहूं तो ये एक मकड़ जाल होता है। मकड़ जाल कैसा कि एक डिवाइस दूसरे से, दूसरी डिवाइस तीसरे से, तीसरी डिवाइस चौथे से, इंटरनेट के माध्यम से कंप्यूटर आपस में, बहुत सारे कंप्यूटर एक मकड़ जाल के रूप में, जैसे मकड़े का जाल होता है, मकड़ी का जो जाल होता है उसी आधार पर एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, और इस मकड़ी के जाल को हम क्या बोलते हैं, साइबर। तो अब जो ऐसे डिवाइस जो मकड़ी की जाल की तरह एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से पूरा विश्व में कनेक्ट है, हम एक दूसरे से जो डेटा शेयरिंग कर रहे हैं वो क्या हो गया, साइबर हो गया। अब जब ये साइबर हो गया तो इसमें क्या हुआ कि इस मकड़ जाल को हमें क्या करना पड़ेगा, एक सुरक्षा तो देनी पड़ेगी, और यही इसी के कि कोई भी अनऑथोराइज्ड पर्सन किसी दूसरे पर्सन का डेटा ना चुरा सके, उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को ना देख सके, ना उस पर्सनल इंफॉर्मेशन को किसी तीसरे व्यक्ति के साथ शेयर ना कर सके। इन सभी चीजों को बचाने, इन सभी चीजों को रोकने के लिए जो उपाय, जो टर्म्स हम अपनाते हैं उसे ही हम क्या बोलते हैं, साइबर सुरक्षा बोलते हैं। तो समझ में आया आपको क्या कि साइबर सुरक्षा क्या है? साइबर सुरक्षा कि जो हमारे कंप्यूटर नेटवर्क है उस कंप्यूटर नेटवर्क में किसी व्यक्ति द्वारा किया जाने वाला अनाधिकृत काम, गैर कानूनी काम, उसे रोकने के लिए हम जो सुरक्षा अपनाते हैं वो सारी सुरक्षा साइबर सुरक्षा कही जाती है। अब अगर मैं इसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन देना चाहूं तो प्रॉपर डेफिनेशन में मैं क्या बोल सकता हूं, उस प्रॉपर डेफिनेशन को आप समझना। कंप्यूटर नेटवर्क, कंप्यूटर नेटवर्क या किसी भी ऑनलाइन माध्यम से, या किसी भी ऑनलाइन माध्यम से, किसी भी ऑनलाइन माध्यम से होने वाले होने वाले गैर कानूनी काम, गैर कानूनी कार्य जैसे, गैर कानूनी कार्य जैसे हैकिंग, हैकिंग, धोखाधड़ी, धोखाधड़ी क्या हो गया, एक, एक दूसरे के अश्लील या अपना अपमानजनक सामग्री, अश्लील या अपमानजनक सामग्री, उत्पीड़न, उत्पीड़न, साइबर आतंकवाद, साइबर आतंकवाद से बचने के लिए, से बचने के लिए के लिए जो नीतियां अपनाई जाती हैं, जो नीतियां या सुरक्षा पद्धति अपनाई जाती है, सुरक्षा पद्धति अपनाई जाती है, उसे उसे साइबर सुरक्षा कहते हैं, उसे साइबर सुरक्षा कहते हैं। इस डेफिनेशन को आप नोट डाउन कीजिए एक मिनट, फिर हम इस पे डिस्कशन भी करते हैं कि इस डेफिने-, इस डेफिनेशन में क्या-क्या है। ये एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन है और इस पर आप याद रखना, अगर आप इस डेफिनेशन को किसी भी पेपर में लिखते हो तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे उस डेफिनेशन पे ही। और ये आपका अगर तीन नंबर क्वेश्चन में भी आ जाए या आपको ऐसे भी आ जाए तो भी आप लिख सकते हो, क्योंकि ये डेफिनेशन एक स्टैंडर्ड है। इसमें सारी चीजें साइबर सुरक्षा से रिलेटेड सारी चीजें मैंने जोड़ दी हैं। तो एक मिनट आप इसका इसको लिख लो ध्यान से, तब तक मैं पानी पी लूं, फिर उसके बाद हम इस पर आगे चलते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क, तो क्या बात हो गई, देखो किसी भी कंप्यूटर नेटवर्क या किसी भी ऑनलाइन माध्यम से, मतलब कि साइबर से, सीधा सीधा साइबर से होने वाले गैर कानूनी कार्य। अब कौन कौन से गैर कानूनी कार्य होते हैं? हैकिंग होती है। हैकिंग का मतलब क्या होता है कि जब हम अपने कंप्यूटर से बैठकर किसी दूसरे कंप्यूटर का डेटा एक्सेस करते हैं बिना उस उपयोगकर्ता जो दूसरे कंप्यूटर को यूज कर रहा है उस उपयोगकर्ता की मर्जी के बिना, चाहे हम किसी भी फॉर्मेट में करें, उसके डेटा को डिलीट कर दें, उसके डेटा के साथ छेड़खानी कर दें, किसी भी प्रकार का काम करें, उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को निकाल कर रख लें, उसको बिना जानकारी में यदि हम कोई काम उसका उससे करते हैं उसके कंप्यूटर से, तो वो क्या कहलाती है, आपकी हैकिंग कहलाती है। धोखाधड़ी, जैसे आपका एक बैंक अकाउंट खुला होगा बैंक में, मैं क्या करूं, उस बैंक अकाउंट को एक्सेस करूं और उससे आपके पैसे निकाल लूं, या फिर मैं आपको एक कॉल करूं और उसमें आपको मैं गलत थोड़ी सी भ्रामक जानकारी देके आपको अपनी भ्रम पैदा करूं और फिर आपसे इंफॉर्मेशन निकाल कर आपके साथ पैसे चुरा लूं, तो ये क्या कहलाया, धोखाधड़ी कहलाई। उसके बाद अश्लील या अपमानजनक सामग्री, मैं किसी भी व्यक्ति की पर्सनल पिक्स या किसी भी उसकी पर्सनल पिक या पर्सनल बातें किसी ऐप पे या ऑनलाइन शेयर कर दूं जिससे उसे एक अपमान का बोध हो, मतलब अपमान हो, शर्मिंदा हो, वो क्या कहलाया? अपमानजनक सामग्री। उत्पीड़न करना मतलब मैं ऑनलाइन किसी को स्टॉक करूं, मैं नहीं, यदि कोई दूसरा व्यक्ति भी किसी तीसरे व्यक्ति को क्या करे, ऑनलाइन स्टॉक करे, मतलब उसके पीछे पड़े, जबरदस्ती उसे परेशान करे, मैसेज भेजे गंदे संदे, तो वो सारे काम क्या हो गए, उत्पीड़न में आ गया। साइबर आतंकवाद, मैं क्या करूं, मैं आ, कोई भी व्यक्ति क्या करे कि किसी भी कंट्री के डेटा को चुराकर उसके सर्वर में एक वायरस छोड़ दे जिससे उसका डेटा, उस कंट्री का डेटा पूरा करप्ट हो जाए, तो ये क्या हो गया, साइबर आतंकवाद। ये बल्क में होता है। तो इसके लिए इन सारे अपराधों से बचने के लिए जो नीतियां या जो सुरक्षा मेथड अपनाई जाती हैं, पद्धतियां अपनाई जाती हैं, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, साइबर सुरक्षा कहते हैं। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि साइबर सुरक्षा क्या होती है। तो अगर आपको डेफिनेशन क्लियर हो गया तो डेफिनेशन के बाद हम आगे चलते हैं और फिर डिस्कस करते हैं कि आगे की क्लास में, आगे के उसमें क्या है। अब सबसे बड़ा सवाल हमारे मन में ये आता है कि साइबर सुरक्षा की आवश्यकता क्यों है, साइबर सुरक्षा की आवश्यकता क्यों है। अब इसका जवाब आप लोग मुझे कमेंट पर देंगे। इस क्वेश्चन को जवाब, साइबर सुरक्षा की आवश्यकता क्यों है, ये सवाल मैं यहाँ पर आपसे पूछ रहा हूं कि आखिर साइबर सुरक्षा की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है। इसका जवाब आपको कमेंट में देना है इस वीडियो के। और इसको मैं जब ये पूरा लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा तो आपको इस सवाल का जवाब अपने आप मिल जाएगा, मुझे बताना नहीं पड़ेगा। पर आप MPPSC की तैयारी कर रहे हो तो आपको इसमें थ्री लाइन में, तीन लाइन में आपको बताना है कि आखिर हमें साइबर सुरक्षा की जरूरत क्यों है। सबसे इंपॉर्टेंट है, और जो भी इसका सही और सटीक उत्तर देगा उसको मैं एक डेयरी मिल्क दूंगा। अब मैं देखता हूं कि कौन इसका सही एग्जाम्पल, सही आंसर दे पाता है। जो भी इसका सही एवं सटीक आंसर मुझे कमेंट में कर कर देगा उसे मैं डेयरी मिल्क दूंगा, है ना। तो ध्यान रखना, और छोटी मोटी दस रुपए वाली नहीं, सौ रुपए वाली डेयरी मिल्क दूंगा। तो अब अगर सौ रुपए की डेयरी मिल्क चाहिए तो ध्यान से इसका आंसर मुझे कमेंट पर बताना, और ये सिर्फ 24 घंटे के अंदर होना चाहिए। मतलब SYBER SECURITY की आज की क्लास के बाद कल शाम की अगली क्लास के 6 बजे के पहले पहले जो इसका सटीक आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पे दे देगा उसको मैं डेयरी मिल्क जरूर दूंगा।
मैं बोल रहा हूँ। तो इसका जवाब। अब हम अगला सवाल जो हमारे रोड मैप का था कि साइबर अपराध क्या होता है। हमने साइबर सुरक्षा की बात की तो जब कोई अपराध होगा, कोई ऐसा काम होगा, तभी तो हम उसकी सुरक्षा करेंगे। तो ऐसे काम के लिए साइबर अपराध क्या होता है, आप इसकी बात करते हैं। तो वही सारी चीजें जो मैंने इसकी डेफिनेशन पे बताया था, क्या बताया था मैंने साइबर सुरक्षा की डेफिनेशन पे कि जब हम कंप्यूटर के माध्यम से कोई गैर कानूनी कार्य करते हैं तो उस गैर कानूनी कार्य को ही हम अपराध बोलते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि कंप्यूटर नेटवर्क की इसी डेफिनेशन में आपको साइबर अपराध की भी डेफिनेशन मैंने दे दी कि जो भी गैर कानूनी काम हम किसमें करते हैं, इस बॉक्स में आप ध्यान से देखो तो जो भी गैर कानूनी काम हम करते हैं इंटरनेट के माध्यम से वो सभी साइबर अपराध में माना जाता है। तो इसी डेफिनेशन में मैंने साइबर अपराध की भी डेफिनेशन दी है कि कंप्यूटर नेटवर्क या किसी भी ऑनलाइन माध्यम से होने वाले सभी गैर कानूनी कार्य जैसे हैकिंग करना, धोखाधड़ी करना, अश्लील या अपमानजनक सामग्री अपलोड करना, किसी को उत्पीड़न या मोलेस्ट करना, साइबर आतंकवाद जैसे ये काम जो किए जाते हैं इसे ही हम साइबर अपराध कहते हैं। तो साइबर अपराध की डेफिनेशन आपको समझ में आई होगी, मैं लिखकर भी बता देता हूं। तो क्या है कि साइबर अपराध ऐसे कार्य या अपराध हैं, क्या साइबर अपराध, एक एक लाइन एक एक वर्ड को याद रखना, क्योंकि बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं कि सर आप तो थ्योरी पढ़ा रहे हो, ऑब्जेक्टिव कैसे बनेगा। मैंने अभी एआई पढ़ाया तो मैंने आपको बताया कि देखो कैसे थ्योरी से ऑब्जेक्टिव बनता है। ई गवर्नेंस का लेक्चर ले चुका हूं, ऑब्जेक्टिव नौ बजे जब लेकर आऊंगा तो ई गवर्नेंस में मैंने थ्योरी पढ़ाई है, फैक्ट कम पढ़ाए हैं, थ्योरी ज्यादा पढ़ाई है, और उस पर भी कैसे ऑब्जेक्टिव बनते हैं ये भी मैं वहां पर दिखाऊंगा। तो जो लोग सवाल ये पूछते हैं कि आप तो फैक्ट पढ़ाते नहीं हो, थ्योरी पढ़ाते हो, फिर सवाल कैसे आएंगे ऑब्जेक्टिव, तो एक बात याद कर लो, आप एसएससी का बैंकिंग का पेपर नहीं दे रहे हो, आप MPPSC का पेपर दे रहे हो, और MPPSC का पेपर बनाने वाला व्यक्ति बहुत ही टैलेंटेड होता है, वो आपसे फैक्ट जानता है कि आप फैक्ट रट के आंसर दे सकते हो, पर आपसे वो जो ऑब्जेक्ट बनाकर देगा वो कॉन्सेप्चुअल बेस पर यहां से बनाकर देगा, आपके यहां से खेलता है दिमाग से। और अगर आपको अपने दिमाग से खेलना नहीं आया, आपको एग्जामिनर के दिमाग से खेलना नहीं आया, तो आप MPPSC पे सिलेक्ट नहीं हो सकते।
तो आपको अपने अपने दिमाग को खेलने से बचाने के लिए उसके दिमाग से खेलना होगा और उसके दिमाग से खेलने के लिए आपको उससे एक कदम आगे सोचना पड़ेगा। तो आपको अपने दिमाग में एक एक वर्ड और एक एक लाइन की थ्योरी बनाकर रखना पड़ेगा, उसका एक कॉन्सेप्ट बना के रखना पड़ेगा। तो जो लोग ये सवाल मुझसे करते हैं कि आप फैक्ट नहीं पढ़ाते PRELIMS में, आप थ्योरी ज्यादा देते हो, कॉन्सेप्ट पे ज्यादा फोकस करते हो, अरे फैक्ट तो तुम्हें इंटरनेट पे भी मिल जाएगा, तो फिर मेरी क्या जरूरत है? टॉपिक पता है, जाओ फैक्ट ढूंढो और पढ़ लो। मेरी जरूरत तुम्हें इसलिए है क्योंकि तुम जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो MPPSC की, उसमें जो एग्जामिनर बैठा है वो इतना एक्सपीरियंस, इतना वो है कि वो फैक्ट पे सवाल नहीं करता, वो आपसे कॉन्सेप्ट पे सवाल करता है। और आप प्री के लिए नहीं पढ़ रहे, आप मेंस के लिए भी पढ़ रहे हो। मेरी तैयारी, मैं आपको तैयारी प्री के हिसाब से के साथ साथ मेंस के लिए भी करा रहा हूं। तो मैं आपका एक कॉन्सेप्ट बनाना चाहता हूं कि जब आप उस फैक्ट को कहीं नेट से, किसी किताब से पढ़ो तो आपको उस फैक्ट में लिखे हुए एक एक वर्ड का मतलब दिमाग में होना चाहिए, तभी वो फैक्ट याद होते हैं। और फैक्ट के लिए मैं ऑब्जेक्टिव लेकर आऊंगा तो वहां पे मैं ढेर सारे फैक्ट ही फैक्ट बांट दूंगा, लेकिन यहां पर इस स्पेशल क्लास पे मैं आपका कॉन्सेप्ट बनाऊंगा। तो इसीलिए मैं एक एक लाइन, एक एक वर्ड पर बहुत ज्यादा जोर देता हूं और उस पर समझाने की कोशिश करता हूं कि आपका कॉन्सेप्ट बने, आप सामने वाले के एग्जामिनर के दिमाग से खेल पाओ। तो चलो इस पे आगे बढ़ते हैं। तो साइबर अपराध ऐसे कार्य या अपराध हैं, साइबर अपराध ऐसे कार्य या अपराध हैं जो गैर कानूनी, जो गैर कानूनी रूप से रूप से कंप्यूटर या नेटवर्क के माध्यम से, कंप्यूटर या नेटवर्क के माध्यम से संपादित किए जाते हैं। कंप्यूटर या नेटवर्क के माध्यम से संपादित किए जाते हैं। और जिनका भी सवाल ये है कि इस ये जो लेक्चर CYBER SECURITY का स्पेशल लेक्चर फ्री वाला है तो इसके पीडीएफ नोट्स कहाँ मिलेंगे, तो इसके पीडीएफ नोट्स आपको raksha ACADEMY ऐप पे फ्री कोर्सेस वाले उसमें ही जाकर मिलेंगे और ये नोट्स कहीं नहीं मिलेंगे ना। मैं टेलीग्राम में शेयर करूंगा, चाहे वो raksha ACADEMY का हो, चाहे वो मेरा हो, चाहे वो किसी का भी हो, आपको raksha ACADEMY ऐप पे ही जाने पर ये नोट्स मिलेंगे और वहीं पर मैं अपलोड करवाऊंगा, तो आपको नोट्स वहीं मिलेंगे। तो आप मुझसे ये सवाल मत करना या बार-बार मुझसे ये कमेंट और उसमें मैसेज में मत पूछना कि ये नोट्स आपको क्या मिलेंगे।
कहाँ मिलेंगे? टेलीग्राम पे आप दोगे कि नहीं दोगे? मैं नहीं दूंगा, मैं सिर्फ एक जगह दूंगा, Raksha Academy के ऐप पे, और वो भी Raksha Academy ऐप के कहां पर? फ्री कोर्सेस वाले चैनल पर। तो जितनी भी क्लासेस मेरी यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट चल रही हैं, वो सारी क्लासेस मैं आपको Raksha Academy ऐप के फ्री कोर्सेस वाले वहां पर ही नोट्स मिलेंगे। चाहे वो मेरी फिजिक्स और केमिस्ट्री की क्लास हो, चाहे वो मेरी साइंस एंड टेक की क्लास हो, चाहे वो आईसीटी की क्लास हो, चाहे वो मेरे स्पेशल टॉपिक ही क्यों ना हो, चाहे वो मेरे कंप्यूटर के ही क्वेश्चन क्यों ना हो, जितने भी क्लासेस मैंने यूट्यूब पे ली हैं वो सारी क्लासेस के नोट्स अब आपको टेलीग्राम पे नहीं मिलेंगे। वो सारे नोट्स आपको Raksha Academy के ऐप पे और Raksha Academy के ऐप पे जाकर फ्री कोर्सेस वाले में जहां पर ये लेक्चर्स अपलोड होंगे वहीं पे इसके नोट्स भी साथ में अपलोड किए जाएंगे। तो आपको एक ही जगह दोनों चीजें मिलेंगी, तो ध्यान रखिएगा। रूप से संपादित किए जाते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं? साइबर अपराध कहते हैं। मतलब कि कंप्यूटर कंप्यूटर साइबर अपराध में हमने क्या किया, कंप्यूटर या नेटवर्क का प्रयोग करके जो भी गैर कानूनी काम हम करते हैं वो सारे गैर कानूनी काम साइबर अपराध कहलाते हैं। इस बात पे आपको फोकस रखना है। अगली बात, साइबर अपराध में जो हमारा कंप्यूटर होता है वो एक लक्ष्य भी होता है और एक हथियार भी होता है। मतलब कि कंप्यूटर नेटवर्क, साइबर अपराध में कंप्यूटर नेटवर्क लक्ष्य भी है और अपराध भी, हथियार भी है। लक्ष्य कैसे है कि मान लीजिए मैं एक ऐसा व्यक्ति हूं जो कि क्या करना चाहता है, आपके कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहता है। तो मैंने क्या किया, अपने कंप्यूटर से, ये मेरा कंप्यूटर है और ये आपका कंप्यूटर है, अब मैं आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को निकालना चाहता हूं तो मैं अपने कंप्यूटर से आपके कंप्यूटर को क्या करूंगा, एक्सेस करूंगा। तो मेरे लिए आपका कंप्यूटर लक्ष्य है आपका डेटा चुराने के लिए, और आपके लिए और यहीं पर मेरे लिए मेरा कंप्यूटर जो है वो हथियार भी है, क्योंकि मैं बिना हथियार के तो आपके इस काम को कर नहीं सकता। तो हथियार क्या है, मेरा कंप्यूटर, लक्ष्य क्या है, आपका कंप्यूटर। तो यहाँ पर कंप्यूटर नेटवर्क, साइबर अपराध में जो आपका कंप्यूटर नेटवर्क या कोई भी डिवाइस होती है जिसके माध्यम से हम ये गैर कानूनी काम करते हैं, उसमें लक्ष्य भी वही होता है और हथियार भी वही होता है। लक्ष्य, दो लोग हो गए, एक पर्सन ये है, एक पर्सन कौन है, ये है, और दोनों के पास क्या है, कंप्यूटर है, दोनों इंटरनेट से कनेक्ट है। तो आपका कंप्यूटर मेरे लिए लक्ष्य है, अगर मैं हैकर हूं अगर मैं हैकर हूं तो मेरा कंप्यू-, आपका कंप्यूटर मेरे लिए लक्ष्य है और मेरा कंप्यूटर मेरे लिए हथियार है। तो एक कंप्यूटर में ये टैगलाइन आपको याद रखनी है, क्योंकि साइबर अपराध में ये टैगलाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि साइबर अपराध में, मतलब इस अपराध में कंप्यूटर या इंटरनेट का प्रयोग हथियार और लक्ष्य दोनों प्रकार से किया जाता है। और किस प्रकार से किया जाता है, तो इसको अभी मैं इस टैगलाइन को आगे लिख देता हूं, इसको जल्दी से आप नोट डाउन कर लो, एक सेकंड में नोट डाउन कर लिया। चलिए मैं टैगलाइन भी लिख देता हूं कि क्या है ये, क्योंकि ये जरूरी लाइन है। अगर आप इसको यूज करते हो तो इससे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है आपके निबंध में भी और आपके कभी-कभी क्वेश्चन में भी, ऑब्जेक्टिव में भी पूछ लिया जाता है। तो साइबर अपराध में इस लाइन को याद रखना कि साइबर अपराध में, साइबर अपराध में कंप्यूटर या इंटरनेट का प्रयोग, कंप्यूटर या इंटरनेट का प्रयोग, इंटरनेट का प्रयोग हथियार और लक्ष्य दोनों के भांति किया जाता है। हथियार और लक्ष्य दोनों की भांति किया जाता है। दोनों के भांति किया जाता है मतलब कि सीधा सीधा सा फंडा ये है कि मैंने भी आपको एग्जांपल दिया कि दो व्यक्ति हैं, पर्सन वन और आपका पर्सन वन क्या है, एक हैकर है और पर्सन टू बैठा है। पर्सन टू आपका क्या है, विक्टिम है, जिसके आप कंप्यूटर को एक्सेस कर रहे हो। तो हैकर ने क्या किया, हैकर के लिए जो उसका कंप्यूटर होगा वो क्या होगा, हथियार होगा। जो उसका कंप्यूटर है वो क्या होगा, हैकर के लिए हथियार है। और जिस कंप्यूटर को वो एक्सेस कर रहा है, जिसका डेटा वो चुरा रहा है, वो कंप्यूटर उसके लिए क्या हो जाएगा, लक्ष्य हो जाएगा। तो ये सवाल आप ध्यान रखना इस लाइन को कि किसी भी कंप्यूटर नेटवर्क में जो साइबर अपराध होता है, उस साइबर अपराध में एक कंप्यूटर जो या इंटरनेट लक्ष्य का भी काम करता है और हथियार का भी काम करता है। ये हो गई बात। अब साइबर अपराध की अगर हम बात करें तो साइबर अपराध में हम कौन-कौन सी चीजों को रखते हैं, कौन-कौन से बिंदुओं को रखते हैं, ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो अगर हम बात करें तो साइबर अपराध में हम कौन-कौन से बिंदुओं को जानना जरूरी रखते हैं। पहला बिंदु क्या है, नेटवर्क।
का अनाधिकृत रूप से प्रयोग। मैं बता देता हूं क्योंकि मैंने साइबर सुरक्षा में इस चीज को बताया था, साइबर सुरक्षा की जो डेफिनेशन दी थी उस डेफिनेशन को मैं हाईलाइट कर देता हूं, उस डेफिनेशन को मैं हाईलाइट कर देता हूं और उसी डेफिनेशन से मैं सारे पॉइंट क्लियर कर देता हूं। एक मिनट, जस्ट अ सेकंड। ये जितना भाग मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूं उतने भाग को आपको ध्यान से याद रखना है। इसी भाग से मैं आपको और डिक्टेट करता हूँ। पूरी चीजें मैं एक डेफिनेशन से डिक्टेट कर सकता हूँ, एक, एक बता सकता हूँ, क्योंकि यहीं पे आपकी सारी चीजें। तो जितना भाग मैंने इस क्वेश्चन में, इस डेफिनेशन में हाईलाइट किया है उस भाग पे आप ध्यान दीजिएगा। तो पहला भाग क्या हो गया, नेटवर्क का अनाधिकृत रूप से प्रयोग करना। तो नेटवर्क का अनाधिकृत रूप से प्रयोग करना क्या कहलाता है, हैकिंग। और ये क्या हो गया, साइबर अपराध हो गया। कंप्यूटर या नेटवर्क का प्रयोग करके व्यक्तिगत तथा गुप्त सूचनाओं को हासिल करना, ये भी काम क्या हो गया, हैकिंग हो गया। दूसरी बात, नेटवर्क तथा सूचना को नुकसान पहुंचाना क्या हो गया, साइबर आतंकवाद हो गया। वायरस द्वारा कंप्यूटर तथा डेटा को नुकसान पहुंचाना, ये भी क्या हो गया, साइबर आतंकवाद हो गया। इंटरनेट का प्रयोग करके आर्थिक अपराध करना, ये क्या हो गया, धोखाधड़ी हो गई। इंटरनेट का पर गैर कानूनी या असामाजिक तथ्यों या चित्रों का प्रदर्शन करना क्या हो गया, अश्लील या अपमानजनक सामग्री। तो जितनी भी बातें मैंने साइबर अपराध में बोली उन सभी बातों को मैंने अपनी डेफिनेशन में, जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन दी मैंने, परिभाषा दी, उस परिभाषा में मैंने डिफाइन किया हुआ है कि पहली बात कि नेटवर्क का अनाधिक, एक बार और ध्यान से सुनना, नेटवर्क का अनाधिकृत रूप से प्रयोग करना क्या कहलाता है, हैकिंग कहलाता है। कंप्यूटर या नेटवर्क का प्रयोग करके व्यक्तिगत तथा गुप्त सूचनाओं को हासिल करना, यह भी क्या कहलाता है, हैकिंग कहलाता है। नेटवर्क तथा सूचना को नुकसान पहुंचाना साइबर आतंकवाद कहलाता है। इंटर्न वायरस द्वारा कंप्यूटर तथा डेटा को नुकसान पहुंचाना साइबर अपराध का आतंकवाद कहलाता है। इंटरनेट का प्रयोग करके आर्थिक अपराध करना धोखाधड़ी कहलाता है। इंटरनेट पर गैर कानूनी या असामाजिक तथ्यों या चित्रों का प्रदर्शन करना अश्लील या अपमानजनक सामग्री का प्रदर्शन कहलाता है। तो सारी चीजें जो मैंने इसकी डेफिनेशन में लिखा है वो सारी चीजें साइबर अपराध में आती हैं और यही एक साइबर अपराध, इसी अपराध से बचने के लिए जो नीतियां, जो सुरक्षा पद्धतियां अपनाई जाती हैं उसे ही हम क्या कहते हैं, साइबर सुरक्षा कहते हैं। अब साइबर अपराध को अगर हम बात करें तो साइबर अपराध में हम अगर बात चर्चा करें तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम एक नाम से और जानते हैं और वो नाम क्या है, साइबर अपराध की जगह इसे हम इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से करते हैं, इसीलिए हम इसे इलेक्ट्रॉनिक अपराध की कैटेगरी में भी रखते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक अपराध की भी कैटेगरी में किसे रखा जाता है, इसे रखा जाता है। आप कंप्यूटर नेटवर्क एक हथियार है और एक लक्ष्य है, ये चीज तो मैं आपको समझा चुका हूं। तो ये तो था आपका क्या आज का क, क, उसमें। अब इसमें क्या होता है, कोई भी साइबर अपराध जो होता है वो तीन कैटेगरी में डिफाइन किया जाता है, या ध्यान रखना। कोई भी साइबर अपराध, साइबर अपराध जो होता है उसकी जो श्रेणी होती है वो श्रेणी होती है तीन। तीन श्रेणी में अंतर्गत कोई भी व्यक्ति साइबर अपराध करता है। पहली श्रेणी क्या होती है, पहली श्रेणी ये होती है कि व्यक्ति विशेष के विरुद्ध अपराध। किसी व्यक्ति विशेष को टारगेट कर कर जब उसके खिलाफ कोई अपराध किया जाए, व्यक्ति विशेष के विरुद्ध अपराध। जैसे मैं आपसे ये कहूं कि मैंने एक पर्सन को टारगेट कर लिया और अब मैं उसी पर्सन के खिलाफ कोई साइबर के तरीके से अपराध करूं, उसको टारगेट करूं और उसके खिलाफ ऐसे उल्टे सीधे काम करूं, तो वो उल्टे सीधे काम क्या कहलाएंगे, व्यक्ति विशेष के विरुद्ध अपराध कहलाएंगे। फिर व्यक्ति विशेष के बाद संपत्ति, संपत्ति विशेष के विरुद्ध, तो संपत्ति विशेष के विरुद्ध क्या कौन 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 से अपराध हो जाएंगे, संपत्ति विरुद्ध विशेष के विरुद्ध मैं कौन कौन से अपराध करूंगा। यानी मैं अगर एक चीज कहूं सीधी सीधी सी, तो मैं किसी के कंप्यूटर को हैक कर लूं, वो उसकी संपत्ति है। मैं किसी के अकाउंट से पैसे चुरा लूं, ऑनलाइन धोखाधड़ी कर दूं, वो एक संपत्ति है। यदि मैं एक हैकर हूं और मैं क्या करूं, किसी भी व्यक्ति की पर्सनल संपत्ति, जो उसका डेटा है, जो चीजें हैं, उसको चुरा लूं, उसके आईपीआर उल्लंघन करूं। जैसे मैंने नोट्स बनाए, अब मैं और लेक्चर लिया, अब इस लेक्चर को यदि कोई तीस, दूसरा व्यक्ति अपने नाम से या अपने उससे लॉन्च कर दे, तो ये मेरी संपत्ति के खिलाफ के विरुद्ध एक साइबर अपराध है। और आपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स पढ़े होंगे, अब बरखा मैम ने इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है और पढ़ा दिया है, तो उस पर आप गौर कीजिएगा। उसके बाद लास्ट में बचता है सरकार विशेष।
जब किसी सरकार को टारगेट करके कोई साइबर अपराध किए जाते हैं, सरकार विशेष के विरुद्ध अपराध, तो वो क्या कहलाता है, जिसे हम साइबर आतंकवाद भी कहते हैं, तो वो क्या कहलाता है। जैसे अगर मैं किसी भी सरकार के खिलाफ जाऊं और मैं उसके किसी भी नेशनल सर्वर का डेटा हैक कर लूं, उसमें वायरस डाल दूं या उसको करप्ट कर दूं, तो वो जो सारी चीजें हैं वो सरकार के विशेष के विरुद्ध आ जाएंगी। संपत्ति, किसी की प्रॉपर्टी के साथ खेल छेड़खानी करूं और किसी व्यक्ति के खिलाफ छेड़खानी करूं, उसको स्टॉक करूं, उसको परेशान करूं, उसकी पर्सनल डेटा या इंफॉर्मेशन को चुराऊं, तो ये क्या हो गया, व्यक्ति विशेष के खिलाफ हो गया। तो यही था आज के लेक्चर का, यहीं तक हमें आज हम जानेंगे। अब हम अपने रोड मैप की तरफ आते हैं और इस रोड मैप में हमने जो बात की थी, तो हमने क्या बात की थी कि हमें काम क्या जो करना था वो क्या था कि हमें इस रोड मैप में ये सारी चीजें पढ़नी थी। तो आज हमने अपने रोड मैप के साइबर सुरक्षा क्या है, साइबर अपराध क्या है, साइबर अपराध के विभिन्न स्वरूप से हम कल डिस्कशन करेंगे। हो सकता है कि ये लेक्चर तीन क्लास में कंप्लीट हो, पर हाँ एक एक चीज एक एक बारीकियों को मैं समझा कर जाऊंगा। और जाते जाते आज की क्लास को खत्म करते करते करने से पहले मैं आपको फिर से अपने एक अभियान के बारे में बता दूं कि वो अभियान क्या है कि जो हम आपको ये सारी क्लासेस फ्री में दे रहे हैं, सारे ऑब्जेक्टिव, सारे यू सारी चीजें जो हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं यूट्यूब पे और अपने ऐप पे, तो इससे हम आपका कोई भी पेमेंट नहीं ले रहे हैं। बस हम आपसे एक फेवर चाहते हैं और ये फेवर आपकी इच्छा के अनुरूप है कि यदि आपको हमारी क्लासेस, हमारी मेहनत जो हम आपके साथ फ्री में कर रहे हैं उससे आप संतुष्ट हो तो आप हमारे इस अभियान से जुड़ो और की raksha Academy के साथ जुड़कर अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें। इस टैगलाइन के साथ जुड़ो, इस अभियान के साथ जुड़ो और ज्यादा से ज्यादा लोग जो दूर दराज ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं या जिनके पास पढ़ा इस कोविड के चक्कर में पढ़ने की समस्याएं हैं, वो पढ़ नहीं पाते हैं, तो वो इस अभियान से जुड़कर ऐप डाउनलोड करके कम से कम एमसीक्यू और स्पेशल टॉपिक की पढ़ाई करके अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकें, पढ़ सकें। तो इसी अभियान के और इसी उम्मीद के साथ कि इस अभियान पे आप हमारा सहयोग करेंगे, भागीदार रहेंगे, आज की क्लास को मैं खत्म करता हूं। धन्यवाद।